अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी afghani malai seekh with white gravy। बहुत ही टेस्टी Recipe है ये, एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बन के ये रेडी होगी घर पे ही। तो चलिए इसकी Recipe देख लेते हैं, इसे हम कैसे बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में लेंगे आधा किलो boneless chicken, एक टीस्पून डालेंगे नमक, एक टीस्पून chilli flakes, एक टीस्पून डालेंगे ज़ीरा पाउडर और एक टीस्पून डालेंगे chat masala powder, हाफ टी स्पून डालेंगे garam masala पाउडर और एक टेबल स्पून डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और दो टेबल स्पून डालेंगे fresh cream. इससे हमारी जो सीख है वो बहुत ही सॉफ्ट होती है। और एक टेबल स्पून डालेंगे butter, चार से पाँच डालेंगे हरी मिर्ची, थोड़ी सी पुदीना के पत्ते और थोड़े से हरे धनिया के पत्ते डालेंगे। एक small size की प्याज लेंगे, इसे बारीक चॉप करके डाल देंगे और दो ब्रेड के स्लाइस लेंगे, इसे भिगाकर अच्छे से इसका पानी निचोड़ कर इसे भी डाल देंगे। और अब इसका हमें मिक्सचर बना लेना है। तो आपके पास अगर food प्रोसेसर है तो उसमें बना लें या तो फिर मिक्सी के जार में भी आप इसे ईजिली बना सकते हैं। तो ये देखिए मिक्सचर हमारा बनके रेडी हो चुका है और अब इसकी हम सीख बनाकर रेडी कर लेंगे। अगर आपको मिक्सचर गीला लग रहा है तो आप इसमें चाहें तो थोड़ा सा बेसन ऐड कर सकते हैं अगर सीख नहीं बन पा रही है तो, और या तो फिर दो ब्रेड के स्लाइस को आप मिक्सी के जार में चलाकर वो भी डाल सकते हैं। और हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे हम सीख का शेप दे देंगे। और अगर आपके पास स्क्वायर स्टिक है तो उसकी मदद से आप इसे बना लें, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखें सीख हमारी बनके रेडी हो चुकी है। इसी तरह से हम सारी सीखें बनाकर रख लेंगे। तो सारी सीखें हमने बनाकर रख ली हैं। अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो एक पैन में लेंगे आधा कप तेल और सीखें इसमें ऐड कर देंगे। चार से पाँच सीख डालेंगे, एक, एक के ऊपर एक नहीं डालना है। और डायरेक्टली इसे हम टच नहीं करेंगे, कुछ सेकंड्स के लिए इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद इसकी साइड्स को हम चेंज करेंगे। और ये देखिए दोनों साइड से इसे हमें लाइट गोल्डन कर लेना है। फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट तक हमें इसे कुक करना है। और जब ये फ्राई हो जाए तो इसे निकाल लेंगे हम बाहर। और बाकी के सीखे जो सीख है वो भी इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। और जब सीखे फ्राई हो जाए तो इसी पैन में हम डालेंगे चार से पाँच लौंग, चार से पाँच छोटी इलायची, एक जावित्री का फूल और दो मीडियम साइज़ की प्याज डालेंगे रफली चॉप करके, और चार से पाँच हरी मिर्ची और थोड़ी सी हरी धनिया के पत्ते, थोड़े से पुदीना के पत्ते और बारह से पंद्रह लेंगे काजू। और अब इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए तीन से चार मिनट तक हम कुक करेंगे, जब तक ये इस तरह से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो ये देखिए प्याज हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसे निकाल लेंगे बाहर और इसे ठंडा करके इस तरह से इसका हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। और उसी पैन में हम लेंगे एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। कुछ सेकंड्स के लिए इसे फ्राई करेंगे और जो हमने पेस्ट बनाया हुआ था पेस्ट को इसमें ऐड कर देंगे और फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। दो मिनट तक इसे फ्राई कर लेंगे। और अब इसमें डालेंगे आधा कप दही और पाउडर मसालों में इसमें डालेंगे हम हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून garam masala powder, half teaspoon chaat masala powder, half teaspoon chilli flakes और half teaspoon black pepper powder यानी कि काली मिर्ची का पाउडर। बस इतने ही मसाले इसमें जाएंगे। अब हमें मसालों को अच्छे से भून लेना है। इसे तब तक भुनेंगे जब तक मसालों से तेल अलग नहीं होने लगता। तो ये देखिए तेल हमारा सरफेस पे आने लगा है, मसालों से तेल अलग हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम सीख जो हमने फ्राई करके रखी हुई थी।
और अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे मसालों के साथ। और अब इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून कसूरी मेथी और चार से पाँच टेबल स्पून डालेंगे fresh cream. अगर आपके पास fresh cream नहीं है तो दूध के ऊपर की जमी हुई मलाई का भी आप यूज़ कर सकते हैं। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो से तीन मिनट तक और फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं सारे इसमें। अब हमें इसमें ग्रेवी बनानी है तो इसमें ज़्यादा ग्रेवी नहीं होती है तो एक कप इसमें डालेंगे पानी। ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है हमें, बस एक कप पानी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसकी लीड लगा देंगे। लीड लगाकर इसे हमें 10 से 12 मिनट तक लो फ्लेम पे कुक करना है। और ये देखिए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। बहुत ही ज़बरदस्त क्रीमी टेक्सचर के साथ बहुत ही यमी हमारी afghani malai seekh gravy बनके रेडी हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया के पत्ते और एक टेबल स्पून डालेंगे butter या देसी घी। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और गर्मा गर्म इसे कर लेंगे सर्व। तो आप इसे नान, चपाती, पराठा किसी के साथ भी सर्व करें, बहुत ही मज़े का होता है ये खाने में। तो I hope recipe आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। एंड चैनल पे अगर आपने पहली बार विजिट किया है तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही यमी रेसिपीज़ को देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।